हवाई जहाज हवा में थी और उसमें एक सौ चौरानवे यात्री बैठकर इस बात का इंतजार कर रहे थे कि अब हवाई जहाज एयरपोर्ट पर लैंड होगी, लेकिन एक सनकी आदमी जाता है, हवाई जहाज का आपातकालीन दरवाजा खोलता है और सोचिए कि हवाई जहाज जब हवा में हो, एक सौ चौरानवे यात्री उस हवाई जहाज में बैठकर लैंडिंग का इंतजार कर रहे हों और तब कोई आदमी जाकर उस हवाई जहाज का आपातकालीन दरवाजा खोल दे तो क्या स्थिति बनेगी। यह कहानी दक्षिण कोरिया की है। दक्षिण कोरिया में एक विमान है जिसका नाम है एशियन एयरलाइंस और विमान का नंबर था A three two one. A three two one उड़ान भरती है दक्षिणी पूर्वी शहर दाएगू से। उसमें एक सौ चौरानवे आदमी बैठे हुए थे और ये विमान दक्षिण, दक्षिण पूर्वी शहर दाएगू से दक्षिणी द्वीप जेजू जा रहा था। एक सौ चौरानवे लोग बस दक्षिणी द्वीप जेजू पहुंचने वाले थे, लेकिन लैंडिंग के ऐन पहले जब विमान हवा में थी तब एक आदमी जाकर इमरजेंसी डोर खोल देता है। जैसे ही इमरजेंसी डोर खुलता है पूरे विमान में हवा भर जाती है, पूरे केबिन में हवा भर जाती है और जो लोग एरोप्लेन में बैठे हुए थे उनको सांस लेने में दिक्कत हो जाती है। एक साथ एक सौ चौरानवे लोगों की जिंदगी खतरे में आ गई थी और सिर्फ इसीलिए क्योंकि एक आदमी ने जाकर आपातकालीन दरवाजा खोल दिया था। लोग कह रहे हैं कि उसको रोकने का बहुत प्रयास किया गया, लेकिन वो रुकने के मूड में नहीं था और वो जल्दी से जाकर आपातकालीन दरवाजा खोलता है और एक सौ चौरानवे लोगों की सांसें अटक जाती है। ये कहानी दक्षिण कोरिया की है, पूरी कहानी आपको सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये video street learning EDU app के द्वारा प्रायोजित है। स्ट्रीट लर्निंग एक ऐसा ऐप और वेबसाइट है जो टेस्ट सीरीज देता है। अगर आप दसवीं में हैं, ग्यारहवीं में हैं, बारहवीं में हैं तो आप इनका टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। ये लोग एक दसवीं से मान लीजिए कि डेढ़ लाख सवाल देते हैं। डेढ़ लाख सवाल बनाकर आप एकदम टॉप कर जाएंगे, क्योंकि ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जिसका सवाल नहीं है। और इनका दसवां में डेढ़ लाख सवाल मिलता है, ग्यारहवां में डेढ़ लाख मिलता है, बारहवां में डेढ़ लाख मिलता है। और सिर्फ दसवां, ग्यारहवां, बारहवां नहीं, आपको नीट और जेई की तैयारी भी ये लोग करवाते हैं। नीट और जेई की तैयारी आप करेंगे तो समझ लीजिए कि आपका नीट भी निकल सकता है, जेई भी निकल सकता है और फीस इनका बहुत कम है। इनका अपना ऐप है स्ट्रीट लर्निंग ईडीयू, जो प्ले स्टोर पर है, आप जाकर वहां से ले सकते हैं। इनका वेबसाइट है street learning dot E D U dot com, वहां जाकर आप ये वेब टेस्ट सीरीज खरीद सकते हैं। अब लौटते हैं दक्षिण कोरिया के उस एयरबस के कहानी पर जिसका नंबर है ए थ्री टू वन। और ए थ्री टू वन जो ये विमान है ये एक सौ चौरानवे यात्रियों को लेकर दक्षिण पूर्वी शहर दाएगू से दक्षिणी द्वीप जेजू जा रहा था।
अब ये हवाई जहाज हवा में था, लैंडिंग में अभी कुछ समय बचा हुआ था, लेकिन एक यात्री उठकर जाता है और आपातकालीन दरवाजा खोल देता है। आपातकालीन दरवाजा जैसे ही खुलता है वैसे ही पूरे केबिन में हवा भर जाती है। अब जब पूरे केबिन में हवा भर गई तब कई लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगी। लोगों ने सीट बेल्ट लगाया था, इसीलिए कोई प्लेन से बाहर नहीं गिरा। अगर किसी ने सीट बेल्ट नहीं लगाया होता तो समझिए कि उसका क्या हालत होता, वो हवा में उड़ जाता, उसकी मौत हो सकती थी। लेकिन गनीमत ये थी कि किसी ने भी सीट बेल्ट खोला नहीं था, सबने सीट बेल्ट लगाया हुआ था और हवा में, केबिन में हवा तो घुसा, लेकिन किसी को कोई हताहत नहीं हुई। जो लोग सांस नहीं ले पा रहे थे उनको जल्दी से लैंडिंग के बाद अस्पताल ले जाया गया और अभी वो लोग स्टेबल है, मतलब कि ज्यादा परेशानी उनको नहीं हो रही है। और जिस व्यक्ति ने एयरबस का आपातकालीन दरवाजा खोला था उसको अरेस्ट कर लिया गया है, उससे पूछताछ हो रही है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब घूम रहा है। हम सबको पता है कि देखिए कोई भी एरोप्लेन जब हवा में होता है तो पूरी तरीके से बंद होता है, लॉक होता है। अगर बाहर से थोड़ा सा भी लीकेज हवा का हुआ तो समझ जाइए कि खेल खराब हो जाएगा, सांस लेने में परेशानी होगी। इसके अलावा तमाम टेक्निकल दिक्कतें हैं, लेकिन ऐसा जानबूझकर दक्षिण कोरिया के एक आदमी ने कर दिया और उस वक्त उस विमान में एक सौ चौरानवे लोग बैठे हुए थे। किसी को कुछ हुआ नहीं है, लेकिन सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रहा है और जब वीडियो लोग देख रहे हैं तो उनकी साँसें रुक जा रही हैं, ये सोचकर वो सहम जा रहे हैं कि अगर कभी उनके साथ ऐसा हो गया तब क्या स्थिति होगी। बाकी ऐसा करना बिल्कुल अपराध है, आप चलते प्लेन का आपातकालीन दरवाजा नहीं खोल सकते हैं और उस आदमी को अब अरेस्ट भी कर लिया गया है, उचित कार्रवाई की जाएगी और ये एक तरीके से सीख है कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है, फिर जल्दी किसी नई खबर के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।